वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजे शेर कीजे और चैनल पर नए है तो एक लाल रंका सब्सक्राइब बटन है उसको दबा दीजे ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आज़े उसकी पढ़ाई शुरुआ कर उसकी शादी कराना चाहते थे इसलिए गुट्डी ये सब ड्रामा कर रही थी विभूति के साथ एक डील करता है जिसमें घरवा लोगों कह देगा कि गुट्डी के अंदर दाता जी की आत्मा है और वो चाहते हैं कि गुट्डी आगे और वो लोगों के अंदर विष्वास का फ्वाइदा उठा कर बस उन से पैसे कमाता था चीकु के पास उसके पिता जी दो आ दी गई एक किताब थी इसमें पांच हजार साल पुरानी लिपी में तांतरिक विद्या के बारे में काफी कुछ लिखा हुआ था लेकिन विभू चीकु के हाथ से उसके किताब गिर जाती है जिसमें से एक सीक्रेट नोट निकलता है और यह नोट एक की यानि कुंजी थी जिससे उलट बाबा के किताब को एजली डिगोड किया जा सकता था इस पॉइंट पे हम योज एक बात गौर करते हैं कि जब भी कोई आत्मा आस- 27 साल पहले सिलाव स्टेट में किचकंडी नमक आत्मा का प्रगोब था कौंसी कंडी किचकंडी को बिल्कुल अन तक जरूर देखकर जाना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते यार मया उलट बावा को खोस्ती भी यहां आई थी लेकिन अब उलट बावा के संस मया की मदद करने वाले थे इस पॉइंट पे चीकु को लगता है कि फाइनली एक रियल घोस्ट की केस उनके पास आई है वहीं विभूती इसे भी फेक मानकर मया से पैसे ठविने के मून में था कि एक इंस्पेक्टर छेदीलाल फॉर सम रिजन उलट बावा एंसंस यानि विभूती और चिरॉंजी को ढूंड कर उन्हें फिर पकरना चाता था एनली को किताब देखकर बताता है कि किचकंडी पहारों की भूत है जो की काफी खतरनाक आत्मा है और इसे रक्त शास्त्र विधी करके ही रोका जा सकता है ये तीनों फाइनली सिलावर स्टेट पहुंचते हैं जहां उनकी मुलाकात कणिका से होती है और कणिका काफी modern thinking लड़की थी जिसे भूत या तांत्रिक वगयरा में विश्वास नहीं था कणिका चाती थी कि माया और वो इस चाई के बगान को बेच कर उन पैसों से लंडन चले जाए जहां वो अपना चोटा सा बार खोल के अच्छी जिंदगी इंजॉय कर सकते हैं लेकिन माया चाई की फैक्टरी ही जवा चाती थी बले ही उसे उसमें कितना भी लॉस लग जाए यहां हम हरी कुमार नावात इंसान से ही मिलते हैं जो कि पूरे स्टेट का जनरल मैनेजर था विभूती पूरे गाउवालों के सामने किछकंडी को ललकारने लगता है क्योंकि उसके हिसाब से भूत और नहीं होते लेकिन उसी रात लता नाव की औरत अपने पती के साथ किछकंडी को जंगलों में देखती है लता अगली सुबर सब को चीकु को बताती है और यहां कई गाउवाले चीकु को बताते हैं कि उन्होंने किछकंडी को अलग-अलग रूप में देख रखा है किछकंडी के बारे में और जाने के लिए माया चीको को संतु जी नमा की इंसान से मिलने को कहती है मंजु ने संतु जी पे अटाक करके उनकी आखे भी नोच ली थी और तभी उनलट बाबा ने उसे एक तांतरी घेज में पकड़ लिया वाह उन्होंने एक हड़ी में किछकंडी की आत्मा को क्याद कर लिया और फिर उन्होंने उस हड़ी को एक मटके में बंद करके पार्सी के एक पेर में दफना दिया इस पूरत प्रक्रिया के दुरान मंजू की जान भी चली गई थी इस कहानी को जानने के बाद दोनों भाई उस पेर को खोज ले दे इसमें किछकंडी की आत्मा मटके में क्या थी और फाइली चीकु को वो मटका मिल भी जाता है नौ सर्प्राइजिंगली ये मटका अभी बन था तो फिर किछकंडी आजाद होके वापस कैसे आ सकती थी विभूती को इन सब पे वरोजा नहीं था और इसलिए मजाक मजाक में वो ये मटका तोड़ देता है जिसमें से वो हड़ी निकलती है एंशायद अब किछकंडी सच में आजाद हो गई थी दूसे दरफ इंस्पेक्टर छेदी लालें दोनों भाईयों को खोशते वे धरम शाला पहुँच चुका था जो कि माया को डराने के प्लान में था विभूती फॉरण इस इंसान को चेज करता है और हम भी उसको पता चलता है कि भूत के कॉस्ट्यूम में और कोई नहीं बलकि जनरल मैनेजर हरी प्रसाथ था जीहां दोस्तों हरी ही गाउवालों को किचकंडी बनके डरा रहा था और ऐसा वो कनिका के कहने पे कर रहा था दरसल कनिका चाय वगान को बेच कर लंडन जाना चाती थी लेकिन माया ऐसा नहीं कर रही थी इसलिए वो गाउवालों को डरा कर मजदूरों का स्ट्राइक करवना चाहती थी जिससे फैक्टरी को भाड़ी लौस होता और मजबूरन माया को कनिका की बात माननी पर दी इस पॉइट पे विभूती कनिका के साथ मिला लेता है जहां वो कनिका से लाखो रुपे मांगता है और बदले में वो गाउवालों को ये कह देगा कि किचकंडी बहुत स्टॉंग है जिससे सब गाउवाले गाउचोर कर भाग जाएंगे और विभूती का प्लान कामियाब हो गया था लेकिन कनिका बड़ी चालाकी से इंस्पेक्टर छेदी लाल को यहां बुला ली थी जो कि विभूती को अर्रेस्ट कर लेता है इस पॉइंट बेची को भी हो जा गया था और वो अपने भाई की सरकत से काफी गुस्ता था था और वो भी केवल 12 साल की उमर में इतना ही नहीं उल्लट बावा ने छेदी की शादी साथ साल में साथ बार बकरी से करवाई जिस विए से सब उसका बहुत मजाग उडाते थे और आज चेदी इसी बात का बदला उल्लट बावा के बेटों से लेगा विभूती चेदी पे कि जराए के बाद यह तोनों अलग लग रास्ते चल देते हैं जहां चीकु माया की मदद करने जाता है वही विभूती गाव से बार जाने की सोचता है दूसरी तरफ स्टेट में हम विभूती को देखते हैं जो कि पूरी तरफ पजस्ट हो चुकी थी और वो बार बार तितलि से बात करते हुए जा रहा था छेदी विभूती के सामने आकर उसे शूट करने की सोचता है लेकिन तितली गायब होकर छेदी पर यह टाक कर देती है इस पॉंट पे विभूती रियाइजस की तितली एक आत्मा है और वो सिर्फ विभूती को ही दिखती थी जी हां जिस तर लेते हैं और तभी माया भूती को आता है इस विभूती कर देती है जिससे प्यायजर के सोचता है तो निकल जाती के विजन आई थी और वो कुछ तितलिया वर्ट सुन पाती थी माया फॉरण पॉसेश विभूती के बास जाकर चिलाती है इससे विभूती काफे डिस्ट्राक्ट होता है इस पॉइंट पे चिकु के पास एक और पावर आता है जहां वह विभूती को छूगर किछकंडी की कह दिया और उन्होंने तितली को भी शूट करके मार दिया तब से उस ओरत की आत्मा ही किछकंडी है जो कि अपनी बेटी तितली को खोजते हुए यहां वहां भटकती है और वो लोगों को पजस्स करके उन्हें मार भी जालती है इस पॉइंट पे चिकु कहता है कि एगर किछ पेटी को उनकी बेटी तितली की आत्मा से ठीक वही मिलता है जहां अंगरेजों ने तितली को शूट किया था और मा बेटी फाइनली एक हो गये थे उस और वो अपनी बेटी के साथ यहां से चली जाती है इससे विभूती भी नॉर्मल हो जाता है इस पॉइंट पे सब कु उल्लेट बावा एंसेंस प्राइवेट लिमिटेड था जहां इन्हें अब स्कॉटलैंड से कॉल आता है तो डील विट वेरवल्ब्स और वैंपायर्स ने सजेस्ट कि भूत पुलीस फिल्म की पार्ट टू गया सकती है अगर यह वाली पार्ट सक्सेस्पल रही